नमस्कार, live cities देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ निशा बर्नवाल। देश में अगले साल लोकसभा चुनाव होने वाला है और उसके ठीक अगले साल यानी कि साल 2025 में बिहार विधानसभा चुनाव होगा। तो इसको लेकर बिहार का उत्तराधिकारी कौन होगा, कौन होगा बिहार का नेतृत्वकर्ता, सवाल खड़े हो रहे हैं। अब इसको लेकर महागठबंधन के ही घटक दल के नेता यानी कि हम के प्रमुख जीतन राम मांझी का तेजस्वी यादव को लेकर एक बड़ा बयान सामने आया है। दरअसल उन्होंने तेजस्वी यादव को लेकर कहा है कि तेजस्वी यादव एक अच्छे लड़के हैं, बिल्कुल ही अगर वो चीफ मिनिस्टर बनते हैं तो अच्छा होगा, बिहार के लिए ये काफी खुशी वाली बात होगी। सबसे पहले हम आपको जीतन राम मांझी का वो बयान सुनाते हैं।
किसी से नाराज नहीं है, तेजस्वी बहुत अच्छे लड़के हैं, अगर मौका मिले तो वो चीफ मिनिस्टर लायक हैं, उनको चीफ मिनिस्टर बनाया जा सकता है।
तो सुना आपने तेजस्वी यादव को लेकर जीतन राम मांझी ने क्या कुछ कहा। उन्होंने साफ-साफ कहा कि तेजस्वी यादव अच्छे लड़के हैं, बिहार में बिहार के मुख्यमंत्री के चेहरे के तौर पर वे एक अच्छा विकल्प हो सकते हैं। देखा जाए तो जैसे जैसे चुनाव नजदीक आ रहा है, चुनाव को लेकर राजनीतिक सरगर्मियां भी बढ़ने लगी है। देश में अगले साल ही लोकसभा चुनाव होने वाला है और उसके ठीक अगले साल यानी कि साल 2025 में बिहार विधानसभा चुनाव भी होगा। तो इसको लेकर सवाल खड़े हो रहे हैं कि आखिर अगर बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अभी विपक्षी एकजुटता में जुटे हैं, लगातार वो कांग्रेस के नेताओं से मुलाकात कर रहे हैं, अन्य विपक्षी दलों के नेताओं से मुलाकात कर रहे हैं, तो विपक्ष का जो चेहरा होगा यानी कि पीएम फेस जो होगा वो कौन होगा। नीतीश कुमार को लेकर चर्चाएं काफी तेज है क्योंकि सभी विपक्षी दल एकजुट हो रहे हैं, इस पर सभी विपक्षी दलों की हामी भी भरी, भरी जा चुकी है। तो ये सवाल काफी तेजी से उठ रहा है कि आखिर अगर नीतीश कुमार प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार होते हैं तो बिहार का नेतृत्व कौन करेगा। वहीं आज जीतन राम मांझी दिल्ली दौरे पर भी थे, जहां उन्होंने अमित शाह से मुलाकात की, उनसे बातचीत की, जिसके बाद वे मीडिया के सामने आए। मीडिया से बातचीत के क्रम में उन्होंने बताया कि अमित शाह से वो दशरथ मांझी को भारत रत्न दिलाने की मांग किए हैं। इसके साथ ही अन्य कई मांग उन्होंने अमित शाह से की है। जब उनसे तेजस्वी यादव को लेकर सवाल किया गया तो तेजस्वी यादव को लेकर उन्होंने कहा कि जी हाँ, वो बिल्कुल अच्छे लड़के हैं और आगामी अगर उन्हें सीएम का फेस बनाया जाता है, अगर बिहार में वो चीफ मिनिस्टर बनाए जाते हैं तो ये अच्छी बात रहेगी। आपको ये भी याद दिला दें कि बीते दिनों जगदानंद सिंह जो कि आरजेडी के प्रदेश अध्यक्ष हैं, उन्होंने भी तेजस्वी यादव को लेकर कहा था कि तेजस्वी यादव जो हैं वो बिहार के मुख्यमंत्री बन सकते हैं। वहीं नीतीश कुमार को उन्होंने पीएम कैंडिडेट प्रोजेक्ट किया था, जिससे ये साफ हो रहा है कि महागठबंधन के घटक दल के जितने भी नेता हैं वो ये चाहते हैं कि नीतीश कुमार जो है वो प्रधानमंत्री का उम्मीदवार बने। वहीं तेजस्वी यादव की बात करें तो तेजस्वी यादव को लेकर सभी की यही मंशा है कि अब बिहार का नेतृत्वकर्ता उन्हें ही बनाया जाए। हालांकि ये अलग बात है कि जेडीयू से जो उपेंद्र कुशवाहा हैं वो इसी बात से बिफर गए थे कि तेजस्वी यादव को नीतीश कुमार ने आगामी सीएम कैंडिडेट के फेस के तौर पर बता दिया था, जिसके बाद उन्होंने अपनी एक नई पार्टी गठित कर ली और फिर इसी से नाराज होकर अपनी पार्टी बनाने के बाद वो लगातार नीतीश कुमार पर हमलावर हैं। ये कह रहे हैं कि बिहार में जंगल राज लौट आया है।
अन्य कई विपक्षी दलों के नेताओं का भी यही कहना है कि तेजस्वी यादव के साथ जब से नीतीश कुमार गठबंधन में आए हैं तब से ही बिहार में जंगल राज लौट गया है। बिहार में आपराधिक घटनाओं में इजाफा हो रहा है। बहरहाल इस खबर में इतना ही। बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहें Live Cities के साथ। अगर आप इस वीडियो को हमारे Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कर लें, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।